नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार, स्वागत करता हूं Prabhat Trading Service में। आज की वीडियो में मैं आपके लिए फ्रेश लेवल्स लेके आया हूं Nifty Bank Nifty के। दोस्तों इसी के साथ मैं आपको दो स्टॉक बताने वाला हूं जो कि कल आपको एक बहुत अच्छा मोमेंटम देने वाले हैं। दोस्तों उन स्टॉक्स में मैं आपको टेक्निकल एनालिसिस करके दिखाऊंगा कि क्यों उनको मैं चूज कर रहा हूं। तो उन स्टॉक्स के पीछे मैं आपको रीजन भी बताऊंगा कि क्यों उसको मैं चूज कर रहा हूं, क्या उसके पीछे का टेक्निकल एनालिसिस है। इसी के साथ दोस्तों आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपके पास कैपिटल कम है, क्योंकि हम आपको Bank Nifty का एक बढ़िया ऑप्शन ट्रेड देने वाले हैं। दोस्तों जैसा कि हमने आपको कल कॉल ऑप्शन दिया था Bank Nifty का, बहुत बढ़िया कमाई हुई इस कॉल ऑप्शन में। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और मजा आने वाला है वीडियो में। तो देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को।
दोस्तों आइए हम देखते हैं कल के डेट में Bank Nifty हमारा क्या कर सकता है। तो यहाँ पे हमने ओपन कर लिया Bank Nifty का चार्ट, क्लियर कट आप देख सकते हैं। सो देखिए जैसा हमने डिस्कस किया था कि भाई Bank Nifty में आपको एक बढ़िया मोमेंटम देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको एक बढ़िया मोमेंटम देखने को मिला Bank Nifty में, ठीक है। Bank Nifty खुला ऊपर था, लेकिन क्या हुआ, पहले नीचे आया, नीचे आने के बाद Bank Nifty ने एक अच्छा खासा रैली भरा, कहां से कहां तक, 37,500 से 37,650 तक, राइट। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग देखो चार्ट बन रखा है अभी के डेट में। तो देखो हमको क्या करके चलना है, Bank Nifty को बाय करके चलना है। हम, हमने दोस्तों जैसा डिस्कस किया था, मतलब मैंने आपको बताया था कि देखो ये कंटिन्यूशन पैटर्न होने वाला है, और जो कि अभी ये मेरे को लग रहा है कि कंटिन्यूशन पैटर्न हो, ये हो चुका है। अब ये ब्रेकआउट होने के बाद ये रेंज बना रहा है। रेंज बनाने का पता मतलब क्या है, बहुत बड़ा संकेत है, यानी अब हमारा Bank Nifty ऊपर जाएगा। तो हमको क्या करके चलना है पता है, हमको बाय करके चलना है। किसके ऊपर, let, let me show you. आपको इसके ऊपर बाय करके चलना है। ये देख सकते हैं ये, ये रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो कल के डेट में हम बाय करके चलेंगे 37,650 के ऊपर, ठीक है। बाय अबव 37,000, अम, कितना है, seven, thirty seven thousand six hundred fifty, ठीक है। एसएल क्या रहेगा दोस्तों, एसएल रहेगा 37,580 का। टारगेट वन रहेगा आपका 37,800 का। सेकेंड टारगेट होगा आपका 37,900 का। थर्ड टारगेट होगा आपका 38,000 का। तो ये तीन टारगेट आपको देखने को मिलेंगे Bank Nifty में। देखिए समझिए मेरी बातों को, ये तो आपने टारगेट समझ लिया, ठीक है। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी ये जो Bank Nifty ब्रेकआउट दिया है, ब्रेकआउट देने के बाद कभी भी मार्केट इस तरीके से ऊपर नहीं जाता है, ठीक है। मार्केट क्या करता है, पहले एक कंसोलिडेशन बनाता है, वही कंसोलिडेशन यहाँ बना रहा है। तो जैसे ही सस्टेन करेगा it has to shoot up. ध्यान रखिएगा दोस्तों, जी हाँ, कॉल ऑप्शन। अगर आपको ध्यान होगा हमने जो आपको कॉल ऑप्शन दिया था तो उसमें बहुत बढ़िया मोमेंटम देखने को मिला। दिल थाम के बैठिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा, मैं कभी भी उस कॉल ऑप्शन का जिक्र कर सकता हूं, तो स्किप मत करना आप लोग, ठीक है। तो अगर चाहते हो तो वीडियो को ध्यान से देखिए। तो ये तो हो गया, ठीक है, bank Nifty का व्यू दोस्तों। अगर हम डेली के चार्ट पे समझे तो देखो भाई, डेली के चार्ट पे जैसा हमने डिस्कस किया था वैसा ही हमको एग्जैक्टली देखने को मिला, ठीक है। ओके, कि bank Nifty ने यहाँ पे क्या किया, सपोर्ट ले लिया है, अब यहाँ पे हैमर का भी ब्रेकआउट दे चुका है। Now bank Nifty has to go up like this. मेरे को फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड के आसपास के अब टारगेट लग रहे हैं bank Nifty में फॉर श्योर, <laughs> ठीक है। चलिए हम जान चुके हैं bank Nifty का व्यू, चलते हैं समझते हैं Nifty के बारे में। दोस्तों अगर हम Nifty के बारे में समझें तो जैसा हमने डिस्कस किया था हमको बहुत तगड़ा मोमेंटम देखने को मिला। हमने डिस्कस किया था कि 650 के ऊपर सस्टेन होते हुए हमको दिखेगा, अगर थोड़ा बहुत 15 से 20 मिनट आपको तगड़ी रैली देखने को मिलेगी। देखा आपने, वहां से 100 पॉइंट भाग गया हमारा Nifty. This is called the power of analysis. आप चीजों को समझने का प्रयास करिए, ठीक है। अच्छा अभी देखिए भाई, अभी ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है, अभी ब्रेकआउट हो चुका है, राइट। अब ब्रेकआउट होने के बाद एक, एक ये है कंटिन्यूशन पैटर्न। अब हमको कल के डेट में बाय करके चलना है 17,700 के ऊपर, ठीक है। बाय अबव 17,700 के ऊपर। एसएल क्या होगा दोस्तों, एसएल रहेगा 17,670 का, टारगेट वन रहेगा 17,760 का, सेकंड टारगेट रहेगा आपका 17,800 का, थर्ड टारगेट रहेगा आपका 17,850 का। ये तीन टारगेट रहेगा आपके Nifty में, ठीक है दोस्तों। हाँ, तो बस आप इसके टूटने का वेट करिए, टूटेगा तो धीरे धीरे इस तरीके से ऊपर चलते रहेगा, ठीक है। हाँ, आज देखो क्या हुआ, आज मार्केट तगड़ा मोमेंटम को देखने को मिला, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग आई, लोगों ने सोचा कि चलो ठीक है प्रॉफिट बुक करते हैं क्योंकि मार्केट बहुत भाग चुका है। अगर आपके मन में ऐसा लग रहा है कि मार्केट क्रैश हो जाएगा, ये बात दिमाग से निकाल लीजिए। मैं बता रहा हूं, मैं अभी हमारा Nifty और bank Nifty बहुत ऊपर जाने वाला, मार्केट बहुत ऊपर जाने वाला। हाँ, टाइम लेगा, टाइम ले सकता है, but it has to go up, it has to go up for sure. मैं Nifty को 15,000 से आसपास, दोस्तों मैं Nifty को 15,000 के आसपास से बोलते आ रहा हूं, ठीक है। I know दोस्तों काफी लोग इन चीजों को नहीं देखते, many people are seeing the wrong trades जो मैं देता हूं, जो, जो हम, जो हमारे जो एसएल हिट हो जाते हैं, ठीक है। मैं बता दूं दोस्तों कि मार्केट में कोई 100% श्योर नहीं होता, ठीक है, लेकिन हम हमेशा ट्राई करते हैं कि आप लोगों को मुनाफा हो और, और आप लोग सीखें इसके पीछे का मतलब, आप लोग सीखें, ठीक है, आप लोग मार्केट सीखें। तो ये हमारा Nifty का एनालिसिस है, हमने रीजन आपको समझा ही दिया। और अगर मैं आपको देखो Nifty का डेली चार्ट दिखाऊं, देख सकते हो आप डे, डेली के चार्ट पे क्लियर कट सपोर्ट दे चुका है और बार बार देखो कंटिन्यूशन पैटर्न बना के इस, तक, इस तरीके से ऊपर जाता है। अभी भी ये फिर से ऊपर जाने वाला है, 18,000 के फाइनल इसके टारगेट हैं, ठीक है। और 18,000 के ऊपर सही सस्टेन करता है देख से दो दिन ना, हमको साढ़े आठ हजार के लेवल हमको फॉर श्योर देखने को मिलेंगे, राइट। चलिए हम आगे चलते हैं।
हम जानते हैं अपने स्टॉक्स के बारे में। दोस्तों स्टॉक्स के बारे में जाने उससे पहले
या हाय गाइस, क्या आपको भी इंट्राडे में एंट्री और एग्जिट करने में बहुत दिक्कत हो रही है? दोस्तों क्या आप भी बढ़िया ट्रेड नहीं ढूंढ पा रहे हैं इंट्राडे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए? और दोस्तों क्या आप भी स्ट्रगल कर रहे हैं स्टॉक मार्केट में? तो दोस्तों मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग कोर्स जो कि स्टार्ट होने जा रहा है फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर से। दोस्तों ये एक basic to advance complete online stock market class है जहां पे मैं आपको एक्सपर्ट बनाऊंगा इंट्राडे में, short term, positional, swing, long term, और मैं आपको एक्सपर्ट बनाऊंगा फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में। तो दोस्तों अगर आप भी इस ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच के लिए इंटरेस्टेड हैं और दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट को लेके बहुत सीरियस हैं और अगर आप अपना करियर बिल्डअप करना चाहते हैं स्टॉक मार्केट में और अपना और आप प्रोफेशनल ट्रेडर और इन्वेस्टर बनना चाहते हैं स्टॉक मार्केट में, तो आप इस दिए हुए बोर्ड लाइन नंबर पे कॉल करके और हमको व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। मैं मिलता हूं आपको क्लास में। Thank you.
जो पहला स्टॉक है हमारा दोस्तों, स्टॉक्स अगर आपको पता होगा तो हमने आपको जो स्टॉक दिए थे, हमने आपको कौन सा स्टॉक दिया था, इफ यू रिमेंबर फ्रेंड्स. अगर हम बात करें हमारे यूट्यूब स्टॉक्स की, जो हमने आपको स्टॉक दिए थे वो दिए थे सन फार्मा और मैकडोवेल। मैकडोवेल तो एग्जीक्यूट नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन सन फार्मा में अच्छा हमको डिसेंट सा एक मोमेंटम देखने को मिला। देखो इंट्राडे का अगर आपको कुछ भी मिलता है आप ले दे के बाहर आ जाइए आप, ठीक है, सिंपल सा, ज्यादा आपको होल्ड नहीं करना है। तो कल के लिए मैं, मैं, मैं दोस्तों तो कल के लिए मैं भरोसा कर रहा हूं आईआरसीटीसी पे, ये ब्रेकआउट दे चुका है। आज मैं इसको देने वाला था टेलीग्राम पे, बट मैं चूक चुका, ठीक है, बट मैं चूक गया था। देखो आप, इसका ब्रेकआउट दे चुका है ये, अब आपको बाय करके चलना है। अगर यहाँ पे मैं आपको डेली का चार्ट दिखाऊं, डेली के चार्ट पे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो कंसोलिडेशन पैटर्न था, उस कंसोलिडेशन का पैट, उस कंसोलिडेशन पैटर्न का ब्रेकआउट हो चुका है। नाउ मैं आपको चार मिनट के चार्ट पे लेकर समझाता हूं। अब देखिए, अब आपको क्या करके चलना है, बाय अबव करके चलना है। कितने, 4065 के ऊपर, ठीक है, यानी प्रीवियस डे हाई वाली पीडीएच वाली strategy, buy above 4065, SL would be 4000, अ, यहाँ पे 4020 का टारगेट वन होगा आपका 4100 का, टारगेट सेकंड होगा आपका 4120 का। ये होंगे दो टारगेट। चलिए हम आगे चलते हैं दोस्तों। हम आगे चलें उससे पहले अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं आपको जरूर जुड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पे डेली स्टॉक मार्केट की न्यूज देते हैं और, अ, Nifty Bank Nifty के ट्रेड देते हैं, ठीक है। आज हमने आपको गोदरेज प्रॉपर्टी दिया, देखा आपने, बहुत शानदार रिटर्न दिया गोदरेज प्रॉपर्टी ने। हमने आपको 2275 के ऊपर बाय करने को बोला था और अगर मैं आपको शो करूं आज गोदरेज प्रॉपर्टी कहां गया, ठीक है, ध्यान रखिए मैं आपको शो करता हूं। 2275 के मैंने ऊपर बाइंग करने को बोला था और अगर हम ब-, गोदरेज प्रॉपर्टी को देखें तो इसने कितने का ही लगाया, मैं आपको दिखाता हूं। इसने हाई लगाया, मैंने यहां दिया था, देख सकते हैं आप, और इसने हाई लगाया तेईस सौ न-, अ, तेईस सौ चौरासी पचासी का, सौ रुपया वहां से। ये ये कंटेंट कहीं और नहीं मिलेगा, ठीक है। तो लोग इस टाइप के एक्यूरेट ट्रेड नहीं देते हैं। और देखिए ये सब आपकी वजह से हो पा रहा है, मेरे को लिटरली बहुत खुशी होती है। मैं आप लोगों से एक रुपया भी नहीं मांगता इस चीजों का, ठीक है। बाकी आप जाके देखिए, इसके लिए लोग चार्ज करते हैं ये, लेकिन ये हमारे चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आपको अगर जुड़ना है आप जाके जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और हमने आपको एक और ट्रेड दिया था, अगर आपको ध्यान होगा तो, श्रीराम सिटी फाइनेंस, ठीक है, हमने आपको दिया था 2128 पे, राइट। बहुत अच्छा चला ये, इसमें आपको आज पूरा मौका मिला होगा। 2128 में हमने आपको दिया था, इधर दिया था, और इसके बाद 2128 से कहां गया दोस्तों ये 2185 तक। इसीलिए कहता हूं आपको जरूर जुड़ना चाहिए, क्योंकि ये प्रीमियम कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं हम दोस्तों, ठीक है। चलिए, तो ये तो बात होगी टेलीग्राम की, ठीक है। और यहाँ पे हम आपको स्विंग शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी देते रहते हैं, ठीक है, और शाम को आ, कुछ स्टॉक आइडिया भी देते रहते हैं, ठीक है। चलिए, लास्ट स्टॉक का नाम है हैवेल्स, बाय करके चलना हैवेल्स को, राइट। तो बेसिकली हैवेल्स में क्या हुआ है मैं आपको शो करता हूं। इसने ऊप देखिए बेसिकली क्या हुआ था मैं आपको शो करता हूं। ये ऊपर गया था रेंज बना के, नीचे आया था, बेस बना चुका है, ठीक है। नाउ हैमर बना के ऊपर जाने को रेडी हो चुका है। नाउ बाय अबव करके चलना हमको। अब कितने को बाय करेंगे, क्या एसएल होगा, क्या टारगेट होगा, ये मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा, ठीक है। बाकी चलिए हम जानते हैं कि आपको कौन सा कॉल ऑप्शन लेके चलना चाहिए। तो देखिए कल आपका जो bank nifty, जैसा कि हमने बताया आपको कि अगर कल bank nifty सस्टेन करता है कितने के ऊपर, 650 के ऊपर, तो आपको सिंपल सा bank nifty का 37,500 का कॉल ऑप्शन आपको लेके चलना है। कितना, 37,500 का कॉल ऑप्शन 7 अक्टूबर का, राइट दोस्तों। ये आपको ऑलमोस्ट मिलेगा, मैं आपको बता दूं, ये आपको ऑलमोस्ट मिलेगा इसके ऊपर, ठीक है। जस्ट होल्ड ऑन, ये आपको मिलेगा इसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री नाइन्टी के ऊपर मिलेगा आपको, ठीक है। Three ninety buy above B A three three ninety, S L would be three fifty, target one होगा आपका फोर हंड्रेड फिफ्टी, टारगेट सेकंड होगा फाइव हंड्रेड, टारगेट थर्ड होगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो ये है कल के लिए कॉल ऑप्शन। बाकी जैसा मार्केट मेरे को और सिचुएशन शो करेगा, पैरामीटर शो करेगा, मैं आपको और भी कॉल ऑप्शन देने वाला हूं bank nifty के। टिल then thank you
दोस्तों। आई होप आपको वीडियो में ढेर सारा क्वालिटी कंटेंट मिला होगा। और दोस्तों अगर आप शेयर मार्केट के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानना चाहते हैं, जैसे मार्केट की कब शुरुआत हुई थी, जैसे बीएसई का, बीएसई की कब शुरुआत हुई थी, जैसे इंडिया के सबसे बड़े रिचेस्ट इन्वेस्टर कौन है, अगर ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानना चाहते हैं तो आप हमको फॉलो कर सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम पेज पे और फेसबुक पेज पे। तब तक के लिए मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद आप सभी को।